प्यास फेंकवाने वाला जो पूरा इंसिडेंट था या उपचुनाव हो रहे थे, कैसे ये लोग अपने कार्यकर्ताओं को ट्रेनिंग देकर स्पेशली भेजते हैं माहौल ख़राब करने के लिए, बाद में पकड़े भी जाते हैं।
कौन लोग?
राष्ट्रीय जनता दल के कार्यकर्ता ही थे ना भाई, वीडियो हम लोगों ने सार्वजनिक किया था, तो ये उन लोगों की मानसिकता है, उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है हमें।
नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप Live Cities देख रहे हैं। इस वक्त हमारे साथ JDU के प्रवक्ता अभिषेक झा है। समाज सुधार अभियान जो चल रहा है पूरे बिहार में, नीतीश कुमार हर जिले तक पहुंच रहे हैं, घूम रहे हैं। RJD कह रही है कि देखिए लोग कैसे उसका बायकॉट कर रहे हैं, लोग कैसे उसमें हंगामा कर रहे हैं और सरकार को आईना दिखा रहे हैं कि जमीनी धरातल पर कुछ हुआ नहीं है।
एक तो बहुत साहसिक कदम है, किस तरह से बिहार जैसे कम राजस्व वाले प्रदेश में भी राजस्व की चिंता ना करते हुए पूर्ण शराबबंदी को लागू करना, और जो उत्साह है, अरे आप लोग भी तो खबर चलाते हैं ना, मीडिया के लोग भी तो दिखाते हैं ना कि क्या ज़बरदस्त उत्साह है लोगों में। कितने लोग ऐसे हैं जो नशा के पक्षधर हो सकते हैं, शराब के पक्षधर हो सकते हैं। हाँ, विकृत मानसिकता के विपक्ष के लोग हमारे हो सकते हैं इस चीज़ के पक्षधर, लेकिन जनता का ज़बरदस्त समर्थन मिलता है। और जब मुख्यमंत्री जी उनके बीच जाकर रूबरू होते हैं तो एक नया जोश उनके बीच जाता है कि शराब नशा सचमुच बहुत ख़राब चीज़ है, इससे दूरी।
कई जगह जो सभाओं में हंगामा हो रहा है उसे
अरे इस तरह की जो ये जो प्रायोजित हंगामे होते हैं ना, आपने या, आपको याद होगा ना किस तरह से वो प्यास फेंकवाने वाला जो पूरा इंसिडेंट था, या इस बार भी जो उपचुनाव हो रहे थे, कैसे ये लोग अपने कार्यकर्ताओं को ट्रेनिंग देकर स्पेशली भेजते हैं माहौल ख़राब करने के लिए, बाद में पकड़े भी जाते हैं।
कौन लोग?
राष्ट्रीय जनता दल के कार्यकर्ता ही थे ना भाई, वीडियो हम लोगों ने सार्वजनिक किया था, आप ही के मीडिया बंधुओं ने इंटरव्यू लिया था और उसने कहा कि हम भाई राजद के कार्यकर्ता और हम लोग जाकर हंगामा कर रहे थे वहाँ पर। तो ये लोग तो इंटेंशनली इस चीज़ को करते हैं कि कैसे ध्यान भटकाया जाए इन जनहित से जुड़े मुद्दों को लेकर के, सामाजिक मुद्दों को लेकर के। तो ये उन लोगों की मानसिकता है, उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है हमें।
समाज सुधार अभियान से कितना हद तक फायदा हो रहा है, क्योंकि नीतीश कुमार शराबबंदी की बात कर रहे हैं, लेकिन आपके ही अलायंस पार्टनर हैं जीतन राम मांझी, वो कहते हैं कि बिहार में शराबबंदी को खोल देना चाहिए। इन तमाम बातों की जिक्र करते हैं।
एक लाइन में बात समझने की ज़रूरत है। जब नशा से हमें दूर जाना है, जब शराबबंदी का प्रस्ताव आया, विधानमंडल में सभी दलों ने मिलकर प्रस्ताव पारित किया, मतलब सभी दल के लोग इसके पक्षधर थे। हर कोई कहता है कि शराबबंदी होनी चाहिए, नशाबंदी होनी चाहिए, नशा और शराब खराब चीज़ है। उसके बाद यदि किसी का स्टैंड बदलता है इस मुद्दे को लेकर के तो बेहतर वो बताएंगे। इससे नीतीश
विपक्ष को तो आखिर मजबूती मिलेगी ना जीतन राम मांझी की बातों से।
अब बात विपक्ष और सत्ता पक्ष की नहीं है, बात हर एक इंडिविजुअल के हिसाब से आप समझिए कि सबने समर्थन दिया था। अभी अगर किसी के स्वर बदले हुए हैं, स्टैंड बदला हुआ है तो बेहतर वो बताएंगे। लेकिन एक बात हम स्पष्ट कर देना चाहते हैं कि इससे नीतीश कुमार जी की नीति, विजन, उनकी इच्छा शक्ति पर कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। बिहार में शराबबंदी मजबूती से लागू रहेगी। समीक्षा हमेशा इस बात की होगी कि कैसे इसको और बेहतर बनाया जाए।
अंतिम सवाल, नीतीश कुमार जो घूम रहे हैं, क्या इससे आप लोग को फायदा दिख रहा है, सरकार को फायदा हो रहा है?
फ़ायदा आम जनमानस को हो रहा है। नीतीश कुमार जी कभी अपना व्यक्तिगत फ़ायदा नहीं देखते हैं, सरकार का फ़ायदा नहीं देखते हैं। यही कारण है कि जनता उनको अपने दिल में बसाती है। और जब समाज का सुधार होगा तो सबसे पहले लाभ किसको होगा? आपको, मुझको, आम जनमानस को। नीतीश कुमार जी ने कभी व्यक्तिगत लाभ को सर्वोपरि नहीं रखा है।
देखिए, कुल मिलाकर नीतीश कुमार ने आम जन की बातों को उठाया है और मुद्दों को उठाया है। जहाँ तक बात विपक्षी खेमे की है या फिर अलायंस पार्टनर्स की भी है, तो बेहतर ढंग से वही बता सकते हैं। JDU ने इन बातों से किनारा करना शुरू किया है, लेकिन हाँ, RJD के लोग हंगामा करवाते हैं सभाओं में भेजकर, और वो हंगामा जो है वो प्रायोजित होता है पहले से। ये बातें साफ-साफ कह दी हैं JDU के प्रवक्ता अभिषेक झा ने, आरोप भी लगाए हैं गंभीर। बहरहाल देखना होगा कि नीतीश कुमार के समाज सुधार अभियान से कितना बदलाव समाज में आता है और क्या कुछ असर पड़ता है आने वाले समय में, एनडीए को कितना इससे फायदा होता है वो भी देखना होगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें। धन्यवाद।